Hi everyone, welcome back to my channel, कैसे हो, आप सब आई हो, आप सब बहुत अच्छे होंगे और guys, मेरी बहन जब आई थी, तो देखो क्या-क्या लेकर आई थी मैं इस वीडियो में प्रॉपर अच्छे तरीके से तो नहीं दिखाई हूँ अगले किसी वीडियो में मैं आप लोगों को सारा चीज़े दिखाऊंगी फिलाल देखो, मेरी मम्मी ने क्या-क्या भेजा है मेरे लिए वैसे तो मैं कोई भी चीज नहीं मंगाती हूँ मम्मी से, हमेशा ये कहती हूँ आपको कोई जरूरत नहीं है देने की, जो कुछ है मेरे पास बहुत है और मुझे नहीं चाहिए लेकिन मम्मी है, पता नहीं क्या-क्या सोचा करती है उनको पता नहीं क्यों मेरे घर मेरे गंबले ने नहीं नहीं आ रहे होंगे उनको ये भी लग रहा था कि रिंकी के पास बढ़नी नहीं है अचार रखने के लिए तो अब मुझे बढ़नी की जुरूरत थी लेकिन ये बात तो मुझे ही पता थी केवल मेरी मम्मी को क्या से पता चली मुझे क्या पता ये सब चीजे भेज दी है और ये आध्या जो ड्रेस पहने हुए है ये आध्या के जनम जिन के लिए उसकी नानी ने भेजा है और दक्स के जनम जिन निकाल चुका था इसलिए दक्स के लिए भी भेज दिया है और साथ-साथ बच्चों को ये जो पोले हैं ना कचरी बोलते हैं आप लोग जानते होंगे जो भूने जाते हैं बड़े-बड़े हो जाते हैं वो सारे बेजे हुए हैं बलकि मैंने खूब मना किया था मुझे कुछ नहीं चाहिए और ना ही आप इतनी सारी मेहनत करो ना ही करनी होती हैं मुझे मालूम है मेरी दुकान है वहाँ से पापा ने ममी ने बेज दिया है लेकिन और कुछ सामान होता है तो मुझे बहुत कश्ट होता है कि यार पैसे लगा के क्योंकि पैसे तो मैं भी खश करके कर सकती हूं लेकिन जो चीज़े आई हुई हैं वो बहुत है और भी बहुत सारी चीज़े आई हुई हैं मैं आपको किसी वीडियो में इत्मिनान से बैठके दिखाऊंगी इसमें मैं आपको प्रोपर अच्छे से दिखाने पाई हूं आदक सीडर्स भी दिखाऊंगी उसके बाद मैंने उस दिन कुछ भी व्लॉग नहीं बनाया मेर करनी तव्यत जो थी वो थोड़ा सा ठीक नहीं लग रही थी मैं अच्छा फील नहीं कर रही थी मैं साम के टाइम पर फिर यह दूसरे दिन की साम है दिन भर मैं ऐसी ही बिमार सी पड़ी रही और ऐसा लग रहा था कि मैं नहीं उट पाऊंगी पैरों में सूजन सी थी सारा काम जो है राखी ने किया था मुझे बहुत बुरा सा लग रहा था लेकिन फिर भी मैं थोड़ा मोड़ा किया और सामको ये तयार होकर हमको जाना था एक मुंडन के फंशन में मेरे ही घर के पास में एक घर और बन गया है नियू घर बना है उसका ग्रैप्रिवेज भी है और बेटी के मुंडन का फंशन भी है तो हम लोग ये सोच रहे थे कि ग्रैप्रिवेज के हिसाप से लेके जाए सामान या फिर मुंडन के हिसाप से बेटी के लिए तो मैंने बच्ची के लिए ही कुछ गिफ्ट पैक करा लिया है अपने हजबन से मैंने बोला पैक करो चलो चल आती हूं उसके बाद मैं मेरी बहने तयार हो गई कैसी लग रहे हैं बताओ फंस्टन में पहुचे तो वहाँ पे दो चार फोटो क्लिक की वीडियो और नहीं बनाया था रील बनाई थी एक दो आज कर चल दी रहा है वो गोल गोल रांड रांड घूमता है उस पे रील बनाई किया ऐसे ही सो गई और सुबह जब उठी तो राखी नहारे दोने के बाद आद्ध्या को अदफ्पर नहाला दूला कर तयार किया यह जो वीडियो क्लिक आप देख रहे हो यह 21 तारीक का है 21 अप्रेल का जिस दिन मेरे हस्बिन का जनम दिन होता है और मैं अपने हस्बिन के जनम दिन पे बहुत बिमार सी हो गई थी तो कुछ इस पेसिल करनी पाई और दूसरी चीज़ यह है मेरे हस्बिन भी बिमार थे आपको पता है उनके गले में काफी ज़्यादा रेडनेस अंदर से घाओ जलन यह सारी चीज़े हो रही है आप में से सारे लोगों ने बहुत लाए थे तो उन्होंने जो दवाई खाई उससे आराम तो गले में बहुत मिल गया लेकिन उन दवाईयों ने पेट में दर्द कर दिया इतना ज़्यादा कि हूँ हू करके तक रो रहते मेरे हस्बिन साज मैं मैंने अपने हस्बिन को इस तरीके से रोता बिलकता हुआ नही खराब थी कि ये नहीं मेरी बहनों को बहार ले जा पाए नहीं पाटी दे पाए और नहीं घर में कुछ कर पाए यहां तक कि रात को मुंग दाल की खिचड़ी बना कर खाई थी हम लोगों ने ये सुबह का टाइम है मैंने पूहा बनाया था और बस और कुछ ने पूहा ही इसी बनाया था मैंने उसके बाद ही पूहा बनाने के बाद ही अचानक से मुझे भी बहुत दर स्टार्ट हो गया पेट में पैर में सूजन सी हो रही थी बढ़ने लगी ये सब को फिर मैंने काम छोड़ दिया था फिर ये राखी ने ही सब कुछ खाना बनाया था लेकिन य और अंकिता ने मिलकर पूरी घर की क्लीनिंग भी की तो मैं जाइड सी बात है मैं जब पड़ी हुई थी ऐसे ही बिमार तो मैं कैसे ही सपुसूट करती तो कुछ चीज कैप्चर नहीं की और आज जो था मेरी बैनों ने हम समने सोचातर कुछ स्पेशल करेंगे और जो आज आ करने के बाद ऐसे ही पड़ी रही फिर जब रात हो गई किचडी वगएर हम लोगों ने बनाई थी सामको जब थोड़ा राम मिला मुझे तो मुंगदाल की किचडी पापड और चटनी जब लाइट आ गई थी तब चटनी भीसी थी मैंने क्योंकि दिन भर तो लाइट रहत अने के लिए ये बाहर निकले हैं एंवर्ज उसके बाद दूसरे दिन सुबह यानि 22 तारी को मेरी बेहनों को वापस जाना था घर मैंने खूब मना किया लेकिन नहीं मेरी बेहनों को भी मम्मी की चिंता है मम्मी की याद आ रही थी मम्मी बहुत अकेली है और मुझे लगा मैं नहीं जा पारी हूं माय के क्यों नहीं जा पारी हूं कब जाओंगी मैं कहीं नहीं जा पारी हूं माय के कर नाम क्यों ही लगा हूं मैं कहीं भी नहीं जा पारी हूं अपने घर छोड़कर मुझे भी कहीं जाना है लेकिन नहीं जा पारी हूं सुबह के देख सकते हो पांच बच चुके थे मैं सुबह के अर्ली मॉनिंग फाइफ ओकलॉक ने फोर ओकलॉक उड़ गई थी चार बच गए थे और मैं चार बज़े उड़कर मुहाद दुली और उसके बाद मैंने ये सबजी कट की और मैं सबजी बना रही हूँ क्योंकि मेरी बेहन की बेहनों की जो बस ह वो करीबन साड़े पांच बजे की है साड़े पांच बजे मेरी बेहन बस में बैठके यहां से रवाना हो जाएंगी घर के लिए सुबह इतनी जल्दी इसलिए जा रही है दुपैर में बहुत धूप हो जाती है ट्राफिक हो जाता है और जब बस से जुसरी बस से मेरा जाती है तो सुबह का जो उसका ऊसा नास्ता खाणाय वो मेंने बना लिए यही ए कुड़ी खाली थी और बागी का पहक करकी ले गई थी और मेरे ह़स्बेंट को भी स्कूल जाना था तो मैंने यही सब कुछ मेरे उपने बच्चों के टिफिन में भी पहक कर दिया था मन बहुत उदास था, अच्छा नहीं लग रहा था कि मेरी बहने आई, सब कुछ ठीक था उसके बाद मैं दूसरे तीसरे दिन ही बिमार हो गई और लगातार सारा काम मेरी बहनों ने सब कुछ किया मैं उनके लिए कुछ कर नहीं पाई मैं उनको कहीं बाहर भी नहीं ले गई मैं कोई चीज़ नहीं कर पाई मैंने कुछ भी नहीं किया तो मुझे बहुत बुरा लग रहा था सारी चीज़े मेरी बहनों ने की और कुछ इंज्वाय ज्यादा नहीं कर पाई हाँ, हलाकि वो फंसन था उनके घर में लोग कहाँ पर उसमें तो वही ले गए थे मैं बस उसके अलावा कुछ भी नहीं और फिर मेरी बेहनों का जाने का वक्त भी आ गया था यह जो पल था वो बहुत इमोशनल था लेकिन अगर मैं रो देती तो मेरी बेहने बहुत रोती जाने में और बस में भी बहुत रोती क्योंकि मुझे याद है एक बार जब राकी अकेले आई थी और सब सुबह पांच बजे गई थी तो अकेली थी अंकिता नहीं थी तो बहुत रोई थी तो मैं भी रोनी लगी थी तो हम दोनों लोग रोते हुए इसको विदा किया था और जब मैंने फोन किया बस में कहां पहुची हो तो बस में भी मैडम रो ही रही थी और जब देखा दक्स और आद्या सोर है उनको खुब सारा प्यार पुच्ची देकर उनको खुब सारा प्यार देकर आखों में आशु भरे हुए वो चली गई थी उसके बाद मैंने आप पर ये शिल्वर टिफिन जो आते वो निकाले थे तो वोली की रहने तो इसमें मत पैक करो तो ये बॉक्स आते है ना इसमें मैंने एक में सबजी एक में रख रही थी मैंने एक टिफिन में मिठाई थोड़ी सी करके रखी थी रास्ते में खा लेना पता नहीं क्या सोचा मेरी बहन ने कि मैं लेकर आई हूँ और ये नहीं लेना है मुझे ये तो मेरी मम्मी ने दीदी के लिए भेजी है वो वापस मेरी फ्रिज में ही रख गई थी मुझे बहुत कुछा आया था कि राके तुमने ऐसा क्यों किया लेकिन नहीं वो बहुत सोचती है मेरे बारे में घर वालो सब के बारे में वो इतना सब को सोचती है घर में लगातार सारा काम करती है पर वो आई है तो अब घर का महा का जो महाल है काम करने का हरे चीज का सब बिगड़ा पड़ा है यहां से जाके वह ऐसे जुटेगी क्या पताऊं मेरी मम्मी याद बहुत कर रही थी लेकिन एक चीज है मेरी मम्मी यह कह रही थी टाऊर रहना जोर रहे लेकिन राखी का फिर नहीं लगा दिल क्योंकि उसको मम्मी की बहुत याद कर रही थी मम्मी को चिंता हो रही थी कि मम्मी अकेले क्यों परेशान हो रही क्यों रो रही है उसको मम्मी का केलापन नहीं देखा गया लेकिन आध्या बहुत रोई रात भर रोई लेकिन आध्या इतनी वो है कि सुबह रोई नहीं थी उदास थी लेकिन मौसी के जाने के बाद वो रोई थी यहाँ पर मैं बैक दे रही हूँ, इस तरीके से जा रहे हैं, आप लोग यह मसोच नहीं, इस तरीके से क्यों जा रहे हैं, इदम खाली रोट है, और 5-10 मिनट लगेगा, बस पहुच जाएंगी, बस 10 तक, और बस आराम से बहने बैट के चली गई थी, कोई दिक्कन नहीं वे इस ताइम मेरी सिचुएशन ही बहुत जादा खराब थी, और ये बात मेरी बैने, बहुत मेरे घरवाले बहुत अच्छे समझते हैं, कोई समझे या ना समझे, मेरा माईका, मेरा मेरी बैने, बहुत अच्छे से समझती हैं, मेरा हस्बिन को, मुझे सब को, और ये बात मेर husband बहुत अच्छे से जानते हैं और मेरे husband बहुत जदधा अच्छे हैं बहुत जदधा बहुत बहुत जदधा खेर आध्या बहुत उदास हो गई थी और गहुत रोने सी लगी थी मैंने उसे चुप कराएक नाया और फिर आध्या को मैंने स्कूल जाने के लिए मनाया वो बना उदास होगी थी बहुत और बार बार मौसी को फोन करने को कह रही थी मैंने बोले स्कूल से आओगी तब कर रहा होंगी बात तो गाईस बस इतना ही इस वीडियो में सूट किया था आई होप आपको इस वीडियो थोड़ा भी पसंद आया हो मैं बहुत इमोशनल थी और अभी ठीक फील हो रहा है एक दो दिन हो जाता है तो ठीक लगने लगता है लेकिन यह है कि मैं उदास बहुत हो गई थी उसके बाद मेरा दिल नहीं लग रहा था पूरे घर में तो चलिए गाईस इस वीडियो को यही खतम करते हैं आप से मिलते हैं अगले नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाए खुब सारा प्यार देना और सपोर्ट करना थैंकि फॉर ओचिंग बाए